Permanent and current address with pin code का क्या मतलब होता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Permanent and current address का मतलब होता है कि जो आपका Permanent address है, यानी कि जहां पर आप काफ़ी लंबे समय से रह रहे हैं या जहां पर आपका घर है, वो आपका Permanent address होता है, यानी कि जहां आप भी रहते हैं या आपके माता पिता रहते हैं। जैसे मान लीजिए आपका जन्म जो है वो कहीं हरियाणा में हुआ है और वहाँ पर आपके माता पिता रहते हैं, आप भी वहीं रहते हैं, लेकिन कुछ समय बाद मान लीजिए आप दिल्ली चले जाते हैं, तो जो दिल्ली वाला एड्रेस है वो आपका अभी का एड्रेस हो गया। Current address मतलब अभी जहाँ रहते हैं। और ये भी हो सकता है कि अभी भी उसी एड्रेस पे रह रहे हो और Permanent address भी वही हो, तो दोनों जगह पर वही एड्रेस डाल सकते हैं। आप इस तरीके से एड्रेस लिख सकते हैं, जैसे सबसे पहले आपका हाउस नंबर लिखेंगे या फ्लैट नंबर या जो भी आपका है, उसके बाद आपका सेक्टर का नाम या जिस भी कॉलोनी में या जिस भी सोसाइटी में आप रहते हैं, फिर आपका शहर का नाम आता है, फिर आपका ज़िले का नाम आता है, फिर राज्य का नाम आता है और फिर आपको एरिया pin code भी लिखना होता है। तो एरिया pin code जो है वो छः डिजिट का एक अंक होता है जिससे आपका एरिया को पहचाना जाता है कि आप किस एरिया में रहते हैं। जैसे कि one one zero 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 one जो है ये दिल्ली का pin code है। तो इस तरीके से दिल्ली में भी अलग अलग जगहों के लिए अलग अलग एरिया pin code है। तो आपके एरिया का जो एरिया pin code है वो भी आपको साथ में लिखना होता है एड्रेस के साथ। तो इसके बारे में और डिटेल से पढ़ना चाहें तो आपकी स्क्रीन और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप पढ़ सकते हैं और इसको और बेहतर तरीके से समझ सकते हैं।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।